दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक ऐसा बेहतरीन और गजब का नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आप घर में बैठे-बैठे ही अपने pet ki charbi, कमर की चर्बी, जो हाथों के ऊपर है या थाइस के ऊपर है, वो सारी चर्बी, यानी शरीर में कहीं पर भी चर्बी है तो उसको आप आसानी से इस नुस्खे से हटा सकते हैं, गायब कर सकते हैं। दोस्तों, घंटों कुर्सी पर बैठकर काम करने और अस्त व्यस्त दिनचर्या का हमारे स्वास्थ्य पर बहुत बुरा असर पड़ता है, लेकिन इसका सबसे अधिक असर हमारे पेट पर ही दिखाई देता है। आप अपने आसपास ऐसे कई लोगों को देखते होंगे जिनके पेट पेट ने बेडौल आकार ले लिया है। जरा सोचिए, अगर ये आपको इतना अजीब लगता है तो बेडौल जो इंसान है उसको कितना बुरा लगता होगा। कई बार ये बेडौल पेट लोगों के बीच इम्बैलेंस या बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट करता है। अगर आपके घर में भी कोई ऐसा शख्स है और आप उसे फिट बनाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। दोस्तों, आप सही नुस्खा और सही वीडियो आज देख रहे हैं। दोस्तों, कई बार एक्स्ट्रा फैट हमारे शरीर के अन्य हिस्सों पर भी जमा होने लगती है, जैसे हमारे हाथ हैं और कमर है और थाइस है, इन सब पर जमा होने लगती है। शरीर के ये कुछ ऐसे हिस्से हैं जहां पर एक्स्ट्रा फैट से छुटकारा पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। लेकिन दोस्तों, आप घबराएं नहीं, हम आज लेकर आए हैं आपके लिए ऐसा ही एक घरेलू और बहुत ही गजब का नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आप बॉडी से एक्स्ट्रा फैट गायब कर सकते हैं, वो भी बहुत आसान तरीके से। दोस्तों, यह नुस्खा बनाने में बेहद आसान है और आप माने तो ये आप वीडियो देखते देखते ही आप इस नुस्खे को बना सकते हैं। बॉडी की एक्स्ट्रा फैट को कम करने का घरेलू नुस्खा, इसके इसमें जो सामग्री चाहिए वो है बेकिंग सोडा और साइडर विनेगर यानी सेब का सिरका और एक गिलास पानी। दोस्तों, ये देख रहे हैं आप, एक गिलास पानी है। अब इसमें हम मिलाएंगे आधा चम्मच बेकिंग सोडा। ये बेकिंग सोडा है और आप इसमें से आधा चम्मच इतना करीब इतना मिलाएं, ठीक है। और इसमें आप मिलाएंगे दो चम्मच साइडर विनेगर यानी सेब का सिरका। ये है सेब का सिरका, इसमें हमने दो चम्मच लिया और इसमें ग्लास में डाल दिया।
ये लीजिए, नुस्खा बनकर तैयार है। आप इसको अच्छे से हिला लें, इसको मिक्स कर लें और ये नुस्खा आप पी सकते हैं। अब इसको इस्तेमाल करने का तरीका बता देते हैं आपको। दोस्तों, ये आपको हर रोज़ सुबह खाली पेट नाश्ता करने से करीब 20 या 25 मिनट पहले लेना है। और दोस्तों, एक चीज़ का ध्यान रखें, आप तली हुई चीज़ें और फास्ट फूड जैसे पिज़्ज़ा, ये चीज़ें हैं, बर्गर है, इन सब चीज़ों से दूर रहें। और यदि हो सके तो आप स्मोकिंग छोड़ दें और शराब वगैरह का सेवन ना करें और ज़्यादा तेल घी वाली चीज़ें इस दौरान ना खाएं जब तक आप ये नुस्खा इस्तेमाल करते हैं। दोस्तों, ये नुस्खा आपने देखा कितनी आसानी से और कितनी कम टाइम में, मतलब एक मिनट भी नहीं लगता इसको तैयार करने में, कितना आसान है। दोस्तों, ऐसे बहुत से नुस्खे नुस्खे होते हैं कि जिसमें मिक्सी मिक्सी में पीसना है, ग्राइंडर में पीसना है और बहुत सारे झंझट हो जाते हैं। लेकिन ये एक ऐसा नुस्खा है दोस्तों जिसे आप एक मिनट के अंदर अंदर आप बना सकते हैं और इसको पीना भी आसान है, टेस्टी भी है ये और इसका टेस्ट बुरा नहीं है, बहुत अच्छा टेस्ट है। और यदि जैसे अभी सर्दियों का वक्त है, सर्दियों का सीजन है, आप इसमें ये पानी जो है ना बहुत हल्का गुनगुना भी ले सकते हैं और गर्मियों में आप ऐसे नॉर्मल जो टेम्परेचर वाला पानी है, ठंडा पानी ले सकते हैं। आप जैसे चाहे इस्तेमाल करें। दोस्तों, इसमें आपको एक्सरसाइज भी नहीं करनी है और घर में बैठे बैठे आप इससे, इस नुस्खे से आप बड़ी आसानी से अपना वजन कम कर सकते हैं। और शरीर के हिस्से में कहीं पर भी यदि एक्स्ट्रा फैट जमा हो गई है, उसे आप कम करना चाहते हैं तो उसके लिए ये सबसे बेस्ट उत्तम दवा है, उसके लिए सबसे अच्छा नुस्खा है। दोस्तों, ये आपके शरीर की एक्स्ट्रा फैट का नामो निशान मिटा देगा। बहुत अच्छा नुस्खा है, इसको इस्तेमाल करें। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह वीडियो, हमारा यह नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक करें और दूसरे लोगों की यदि आप हेल्प करना चाहते हैं तो उनके साथ भी इस नुस्खे को शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।